जी अभिसार, Salman Khan के लिए पिछले दो दशकों से जितने भी काले हिरणों के चारों शिकार मामले हैं उनमें लगातार हस्तीमल सारस्वत पैरवी करते रहे। आज भी अदालत में हस्तीमल जी पहुंचे थे।
मैडम दो बजे पता चल जाएगा वर्डिक्ट, है ना, दो बजे बाद।
हस्तीमल जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा, बहुत लंबी बहस चली अदालत में लगातार, आप कल भी अपनी ओर से बात कह के आए थे, आज सबसे बड़ा मुद्दा जिससे आपको लगता है कि सकारात्मक कुछ हो सकता है?
कल भी बचाव पक्ष ने जो बहस की उसमें एक एक आर्ग्यूमेंट किए गए कि किस ढंग से इस केस को मैनिपुलेशन करके झूठा बनाया गया है। न मौके पर किसी तरह के कोई इस शिकार के संबंध में कोई अलामत थे, न मृत हिरणों के शवों में किसी प्रकार के गोली अथवा छर्रे पाए गए। और एफएसएल की टीम ने जब वहाँ मौके पर इंस्पेक्शन किया तो वहाँ जिप्सी के टायरों के निशान भी नहीं थे। और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जब डॉक्टर ने पहली बार डॉक्टर ने ये कहा कि दोनों हिरणों के गनशॉट इंजरी नहीं है, उसके बाद वन विभाग ने असंतुष्ट होकर मेडिकल बोर्ड का गठन करवाया। मेडिकल बोर्ड के चार डॉक्टर्स ने जो ओपिनियन दी उसमें भी सिर्फ गनशॉट इंजरी की संभावना व्यक्त की थी। फाइनल रिपोर्ट के लिए उन्होंने मृत हिरणों के कुछ अंग एफएसएल की जांच हेतु भेजने के निर्देश दिए थे, उनमें से कुछ अंग भेजे उन्होंने, उसमें गनशॉट इंजरी नहीं पाई गई।
जी हस्तीमल जी, आज लगातार लंबी बहस चली, अब दो बजे बाद जब फैसला आएगा, आपको ऐसा सबसे बड़ा मुद्दा अपने मुवक्किल के पक्ष में जो नजर आता है वो हमें बताएं जिससे आपको लगता है जमानत मंजूर होगी उनकी।
ऐसा है कि एक कोर्ट ने judgment दिया है, उसके खिलाफ अपील फाइल की गई है। अपील अक्यूज का राइट है, अपील की सुनवाई में लंबा समय लगेगा और रूटीन में लंबा समय लगता है तो बेल मिलती है, क्योंकि सुनवाई तो अपील की होगी। उस समय अगर इसको दोषी मानेंगे तो कन्विक्शन हो जाएगा और निर्दोष मानेंगे तो बरी हो गया। अगर इसको उस सुनवाई के दौरान रखते हैं और अगर ये बरी होते हैं तो वो उसको जो कस्टडी में रहते हैं उसका खामियाजा कौन भुगत सकता है। इसलिए इन केसेज में कोर्ट यही देखती है कि कभी इन्होंने बेल का मिसयूज तो नहीं किया, कभी इन्होंने अदालत के आदेश की अवमानना तो नहीं की है और ये वापस आ सकता है कि नहीं आ सकता। इन सारी परिस्थितियों को देखते हैं।
जी हस्तीमल जी, एक बहुत बड़ा पॉइंट आपने अदालत में उठाया था, ये कहा था कि जो सजा मिली है वो ट्रायल से भी काफी कम है, तो ये भी एक आपके पक्ष में एक बड़ी बात हो सकती है।
ट्रायल से कम
जो ट्रायल बीस साल से चल रहा है और सजा जो मिली है वो महज पांच साल है, तो ट्रायल ही इतना हो चुका है, ऐसे में सजा की स्थिति जो है।
ये हमारे आर्ग्यूमेंट रहे और हमने कई सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की judgment पेश की है कि जब लंबे समय तक केस चलता है उन परिस्थितियों में अगर उसमें प्रोबेशन देने का प्रावधान है तो उसे प्रोबेशन दिया जाए। इस केस में प्रोबेशन दिया जा सकता था, 20 साल से ट्रायल चल रही थी, कभी भी अक्यूज ने बेल का मिसयूज नहीं किया, नहीं अदालत के आदेश की कभी अवहेलना की, समय समय पर अदालत में आए। इन परिस्थितियों में प्रोबेशन मिलना चाहिए था, सजा तो बहुत दूर की बात, लेकिन नहीं मिला। अब आगे देखते हैं क्या।
जी हस्तीमल जी, अब दो बजे बाद जब अदालत में जज साहब फिर आएंगे तो क्या सीधा फैसला होगा या उसके पहले किन्हीं और बिंदुओं पर चर्चा हो सकती है?
नहीं नहीं नहीं, इस केस में ऐसा कोई मेरिट्स पे केस नहीं है, सिर्फ बेल पर आदेश देना कि वो सेंटेंस सस्पेंड करते हैं या नहीं करते हैं, इसके संबंध में कोई सुनवाई नहीं होगी, सीधा ऑर्डर ही आएगा।
जी, कल तक एक संभावना और थी कि जो पिछली निचली अदालत थी उसके जो रिकॉर्ड है उसको मंगाया गया था, सरकारी वकील ने ऐसी मांग की थी, तो वो दस्तावेज भी आज पहुंच चुके थे।
वो वो रिकॉर्ड पूरा का पूरा जो लोअर कोर्ट का है सेशन कोर्ट में आ गया था।
जी, अब आप कितने बहुत ज्यादा सकारात्मक हैं या आपको क्या लगता है फैसला किस तरीके का आ सकता है?
हमें तो उम्मीद है कि उसको बेल मिलनी चाहिए उसको।
बेल मिलनी चाहिए। हाँ। तो ये थे सलमान खान के वकील हस्तीमल सारस्वत, जिन्हें उम्मीद है कि दो बजे जब अदालत फिर से जुटेगी तब उनके मुवक्किल को जमानत मंजूर मिल जाएगी, यानी उनकी जो बेल एप्लीकेशन है उसे एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। कैमरामैन गोविंद साहू के साथ मनीष शर्मा, ABP News जोधपुर।
खबरों के दौर में ना रहिए बेखबर, हर खबर की हम लेंगे खबर। मेरे साथ जुड़िए रात नौ बजे मास्टर स्ट्रोक में, सिर्फ ABP News पर।
ये है ABP News आपको रखे आगे।